तो चलो बच्चों इस वाले प्रॉब्लम को हम लोग करते हैं, देखते हैं इसमें क्या है कि ये बेसिकली ये कह रहे हैं कि यहाँ पे एक बॉडी है suspended from a spring balance kept in a satellite. तो एक सेटेलाइट है, उसमें एक मास है और वो स्प्रिंग बैलेंस से अटैच है। The reading of the balance is W one, ठीक है। When the satellite in a orbit of radius R, मतलब जब, जब इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो देखेंगे कि रीडिंग डब्ल्यू वन है और जब उसकी रेडियस सेटेलाइट ऑर्बिट की रेडियस आर है, ठीक है। तो ये कहते हैं बाद में इनकी जो रीडिंग है वो बेसिकली डब्ल्यू टू हो गई जब रेडियस कितना हो गया उसका डबल हो गया, टू आर हो गया। तो हमें डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू में आ, <coughs> क्या निकालना है, रिलेशन निकालना। तो सबसे पहले ये बात हमें समझना पड़ेगा कि अगर कोई सेटेलाइट है तो वो स्प्रिंग बैलेंस है वो रीड क्या करती है। तो आई होप कि ये सबको आपको पता होगा, अगर ये स्प्रिंग बैलेंस है तो स्प्रिंग फोर्स के एक्स ऊपर लग रहा होगा और एम जी नीचे लग रही होगी, ठीक है। तो अगर सब कुछ इक्विलिब्रियम में हो तो के एक्स ने एम जी को बैलेंस किया होगा। लेकिन अगर ये एक्सेलरेटेड होगा, जब ये सर्कल में चलेगा, ऐसे सर्कुलर पाथ में चलेगा, मूव करेगा, तो सेंटर की तरफ, इधर सेंटर की तरफ सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा। उस वक्त एम जी ज़्यादा होगी, मतलब सेंट्रीपिटल मतलब मैं उसी के फ्रेम से देख रहा हूँ, अर्थ मतलब सेंट्रीपिटल मैं इसलिए बोला क्योंकि मैं इनर्शियल फ्रेम से देख रहा हूँ। तो सेंटर की तरफ जो सेंट्रीपिटल फोर्स होगा वो ज़्यादा होगा, मतलब एम जी ज़्यादा होगा। तो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है भाई, सेंटर की तरफ लगने वाला मेन फोर्स और माइनस स्प्रिंग के फोर्स के एक्स के बराबर होगा। तो यही तो, हाँ, तो ये स्प्रिंग का फोर्स इसको मैं एफ से डिनोट कर देता हूँ और ये इसको मैं एफ से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसी हिसाब से देखो दो सिचुएशन है, तो पहले सिचुएशन में जब स्प्रिंग यहाँ पे है सेटेलाइट में, तो इसकी जो रीडिंग है अब ये ऐसे वर्टिकल ऐसे आएगी स्प्रिंग, ठीक ना, तो ऐसे आएगी यहाँ पे स्प्रिंग। तो इस तरह से इस सेटेलाइट में एक मास है ये वाला, तो ये जो मास है इसमें सेंटर की तरफ इस सर्कल में है, तो सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा और वो सेंट्रीपिटल फोर्स किसका किसका रिजल्टेंट होगा बताओ। तो ये सेंट्रीपिटल फोर्स ऊपर, ऊपर स्प्रिंग का फोर्स लगेगा और नीचे अर्थ की लगेगी वेट एम जी, ठीक है, व्हाट एवर जो भी वहाँ जी होगा, जी डैश। तो ये अगर रेडियस आर है तो यहाँ से मैं लिखूंगा फर्स्ट केस में सेंट्रीपिटल फोर्स एफ सी की वैल्यू वो होती है M orbital speed of the satellite और radius R is equal to M G minus spring force के इक्वल होगा। तो यहाँ पे हमें निकालना क्या है कि हमें जो है जो वेट होगा, तो वेट कौन डिसाइड करेगा भाई? तो वेट डिसाइड करेगा इनका रिजल्टेंट फोर्स एफ, ठीक है। रीडिंग, इसमें जो रीडिंग आएगी स्प्रिंग फोर्स एफ, इसकी एफ की वैल्यू ही हमें वेट है यहाँ पे, ठीक है ना, इसकी रीडिंग ही वेट है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तो सॉल्व करो सब लोग इसको, अगर मैं इसको सॉल्व करने जाता हूँ तो एम आर और ऑर्बिटल स्पीड, ऑर्बिटल स्पीड का फार्मूला सबको याद है, जी एम रेडियस, ठीक है ना, रेडियस आर अंडर रूट का स्क्वायर, आई होप कि सबको याद होगा, इक्वल टू उस पॉइंट पे जी की वैल्यू रखो, एम जी की वैल्यू क्या होती है, G M upon small R, मतलब जो हाइट है, जो हाइट लिया हूँ, और मल्टीप्लाइड बाई फोर्स एफ। तो यहाँ पर तुम देखोगे इसको सॉल्व करने के बाद कि जो है वो जी एम जी एम ये सब कट गया, तो जी एम स्मॉल एम और यहाँ से R square minus G M small M over R का स्क्वायर, यहाँ स्क्वायर रहेगा, ठीक है। तो ये स्प्रिंग की रीडिंग आ जाएगी एफ, और ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो गए, तो यहाँ से जो रीडिंग आ जाएगी एफ की value that is basically zero. तो पहले केस में भी जीरो आएगा, दूसरे केस में भी जीरो आएगा। ऐसे करोगे तो दूसरे वाले केस में भी मतलब डब्लू वन बराबर हो जाएगा डब्लू टू, और इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो जीरो आ जाएगी, और जो स्प्रिंग ये रीड करेगा, मतलब इस हिसाब से हम लोगों का बच्चों फर्स्ट ऑप्शन इसमें सही हो जाता है।
हमने क्या करता नहीं रहा। तो कर वो लगे हमारे नहीं और हम तो ना बस।